दोस्तो 2.0 फिल्म आप लोगों ने देखी लिया और फिल्म के कलाइमेक्स के तो क्या कहने फिल्म के कलाइमेक्स में VFX जितना यूज हुआ है वो तो अलेटी आपने देखी लिया होगा लेकिन जो आप लोगों को नहीं पता अभी मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ ऐसी information जो शायद आपको नहीं मालूम होगा तो फिल्म का climax जो की अक्षे कुमार और रजनी कान की जो fight दिखाई गई है end में वो जो climax shoot हुआ है वो है दिल्ली के जवारलाल नहरू stadium में shoot हुआ है और इस जो ये climax की shooting जो हुई थी वो 45 days की हुई थी जिसमें दिल्ली में बहुत ही ज़्यादा गर्मी थी तो जो भी कास्ट थी और जो काम करने वाले थे फिल्म के साथ में उन सब को बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ा क्योंकि आक्षे कुमार का make-up और robotic चीज़ों को use करना तो बहुत ही ज़्यादा गर्मी में काफी चीज़े जलती हैं गर्म हो जाती हैं तो इस वज़े से इस फिल्म को फिल्म के क्लाइमेक्स को शूट करने में थोड़ा सा दिक्कत आया तो और हां मैं आपको ये भी बता दू कि फिल्म के क्लाइमेक्स पहरी सिफ 20 करोर रुपे खर्च किये गई है तो पूरे फिल्म का बजट जो जैसे कि आप आलेडी जानते ही हैं कि फिल्म का बजट जो रहा है वो 600 करोर रुपे का रहा है तो मेकर्स के लिए 20 करोर कुछ बड़ी बात तो नहीं है तो आपको हमारी दीगुई जानकारी क्या पहले से पता थी तो हमें क कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईए का क्या आपको पता थी या नहीं पता थी और आगे के अपडेट्स के लिए देखते रही है अब बॉलेवुड स्पाई